किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। किसान भाइयों, लगभग सभी प्रकार की फसलों के लिए तीन पोषक तत्व सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं, जिसमें पहला होता है नाइट्रोजन, दूसरा होता है फास्फोरस और तीसरा होता है पोटाश। किसान भाई अधिकतर इनको एनपीके के नाम से जानते हैं। किसान भाइयों, अगर इन तीनों पोषक तत्वों में से किसी एक पोषक तत्व की कमी अगर पौधे को महसूस होती है तो उससे पौधा अच्छे तरीके से विकसित नहीं हो पाता है और हमारी पैदावार कम निकलती है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम Faslo me potash के महत्व के बारे में बात करेंगे, यानी कि फसल उत्पादन पर पोटाश किस प्रकार असर डालता है, पोटाश के क्या कार्य हैं, पोटाश की कमी के लक्षण क्या होते हैं। तो आपको इस वीडियो में पोटाश के बारे में ए टू जेड जानकारी मिलेगी, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और किसान भाइयों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद जो घंटे का निशान आया है उसे ज़रूर दबा दीजिए। अब किसान भाइयों, हम बात करते हैं पौधे में पोटाश के क्या महत्व होते हैं, यानी कि Faslo me potash के क्या कार्य हैं। तो पौधों की वृद्धि एवं विकास के लिए पोटाश बहुत ही आवश्यक पोषक तत्व माना गया है। पोटाश फसलों को मौसम की प्रतिकूलता जैसे सूखा, ओला, पाला तथा कीड़े व्याधि आदि से बचाने में मदद करता है। अगर किसान भाइयों सीधे शब्दों में कहा जाए तो अगर आप किसी फसल में पोटाश का प्रयोग करते हैं और फिर अचानक से मौसम परिवर्तन हो जाता है, यानी कि अगर ज़्यादा बारिश होने लग गई, ज़्यादा ठंड या ज़्यादा गर्मी होगी, फिर भी आपकी फसल पर उसका कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। उसके अलावा पोटाश जड़ों की समुचित वृद्धि करके फसलों को उखड़ने से बचाता है। पोटाश के प्रयोग से पौधे की कोशिका दीवारें मोटी होती हैं और तने को कोष्ठ की परतों में वृद्धि होती है, जिसके फलस्वरूप फसल के गिरने में रक्षा होती है। यानी कि पोटाश पौधे की जड़ों को अच्छे तरीके से विकसित करता है, जिससे ज़्यादा हवा चलेगी फिर भी आपकी फसल नीचे नहीं गिरेगी। और उसके अलावा जिन फसलों में पोटेशियम की पूरी मात्रा मिलती है उन्हें वांछित उपज देने के लिए अपेक्षाकृत कम पानी की आवश्यकता होती है। इस प्रकार पोटेशियम के प्रयोग से फसल की जल उपयोग क्षमता बेहतर होती है। यानी कि पोटाश के प्रयोग से अगर आपके पौधे को कम पानी मिलेगा फिर भी आपका पौधा अच्छे तरीके से विकसित हो जाएगा और आपको अच्छी पैदावार दे देता है। किसान भाइयों, इसका सबसे महत्वपूर्ण फायदा ये होता है कि किसी भी फसल का जो फल होता है उसकी गुणवत्ता को ये बढ़ाने का कार्य करता है। यानी कि अगर आप गेहूं में पोटाश का प्रयोग करते हैं तो गेहूं के जो दाना बनेंगे वह दाने मोटे, मजबूत और चमकदार बनेंगे। अगर आप सोयाबीन में डालते हो तो सोयाबीन के दाने अच्छे बनेंगे। यानी कि किसी भी फसल का जो फल होता है उस फल की साइज और उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए पोटाश बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। किसान भाइयों, ये हमने बात की Faslo me potash के क्या कार्य होते हैं। अब बात करते हैं पोटाश की कमी के क्या लक्षण होते हैं।
किसान भाइयों, पौधे को अगर पोटाश की कमी महसूस होती है तो पौधे की वृद्धि एवं विकास में आपको कमी देखने को मिलेगी। यानी कि अगर आपका पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं कर पा रहा है तो आप उस पौधे में पोटाश ज़रूर डालिएगा। उसके अलावा इसका दूसरा लक्षण यह होता है कि पत्तियों का रंग गहरा हो जाना, यानी कि अगर आपको पत्तियों का रंग ज़्यादा गहरा दिखाई दे रहा है तो आप अपनी फसल में जल्दी से पोटाश डाल दीजिए, जिससे पौधे में पोटाश की कमी पूरी हो जाए और पौधा समुचित विकास कर सके। उसके अलावा इसके सबसे महत्वपूर्ण लक्षण यह होता है कि पौधे की जो पत्तियां होती हैं उसकी किनारे पहले पीली पड़ती हैं और कुछ दिनों बाद किनारे सूख जाती हैं। आपको इस वीडियो में कुछ फ़ोटोज़ भी दिखाई दे रहे होंगे, तो आप उन फोटो में साफ देख सकते हैं कि किस प्रकार से पौधे में पोटाश की कमी देखी जा रही है। तो अगर आपकी फसल की किनारे इस प्रकार से सूख रहे हैं तो आप अपनी फसल में पोटाश का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। किसान भाइयों, ये हमने बात की पौधे में पोटाश के कार्य और उसकी कमी के लक्षण के बारे में। अब हम बात करेंगे कि पौधे में पोटाश का प्रयोग किस प्रकार से करना चाहिए और पोटाश के लिए कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए। तो किसान भाइयों, प्रत्येक फसल के लिए अलग-अलग रूप में पोटाश की आवश्यकता होती है। अधिकतर किसान भाइयों को पोटाश का प्रयोग बुआई के समय ही करना चाहिए। आप बुआई के समय जो म्यूरेट ऑफ पोटाश आता है, यानी कि जो Mop khad आता है, उसका प्रयोग करेंगे तो पौधे को शुरुआत से ही तीनों पोषक तत्व अच्छी मात्रा में मिलेंगे और आपका पौधा शुरुआत से ही अच्छी ग्रोथ करेगा। किसान भाइयों, अगर आप बुआई के समय पोटाश का प्रयोग नहीं करते हैं या फिर अगर कम मात्रा में करते हैं और बाद में आपको पोटाश की कमी देखने को मिलती है तो आप 0 0 50 khad का स्प्रे भी कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये हमने बात की Faslo me potash के महत्व के बारे में। आने वाले समय में हम लगभग सभी प्रकार के पोषक तत्वों के कार्य और उनकी कमी के लक्षण के बारे में आपको जानकारी देंगे, तो आप हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिए। किसान भाइयों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय जवान जय किसान।